हेलो फ्रेंड्स, विजयादशमी दशहरा की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आओ बनाते हैं विजयादशमी पर पकवान। तो मैंने भी क्या क्या पकवान बनाए हैं फ्रेंड्स, बने रहे मेरी वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, मैं भी ये खीर से शुरुआत कर रही हूँ। देखिए, दूध मेरा उबल चुका था और मैंने इसमें चावल, चीनी ये सब ऐड कर रही हूँ मैं। चावल ऐड करके चीनी ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो दशहरा श्री रामचंद्र जी ने रावण पर विजय प्राप्त की थी। रावण के अंदर जो बुराइयाँ थी, दुर्गुण थे, जो समाज को बहुत परेशान करता था सबको अपने दुर्गुण से, अपने व्यवहार से तो रावण ने तो राम ने रावण पर विजय प्राप्त की थी। तो इसीलिए burai par achai ki jeet के पर, खुशी पर हम ये दशहरा मनाते हैं फ्रेंड्स। क्योंकि burai par achai ki jeet की खुशी में ही हम ये दशहरा पर्व मनाते हैं, जो राम ने रावण पर विजय प्राप्त की थी। क्योंकि रावण के अंदर बहुत दुर्गुण थे, अवगुण थे, इसीलिए रावण को मारकर विजय प्राप्त करी। तो आज भी burai par achai ki jeet की खुशी में ही रावण को मारकर हम ये दशहरा पर्व मनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं भी ये दशहरे पर पकवान बना रही हूँ। तो ये खीर बन के मेरी तैयार हो चुकी है। इसमें मैंने इलायची भी ऐड की हुई थी और ड्राई फ्रूट ऐड किए और ये ऊपर से मैं इसमें ये किशमिश ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। किशमिश कभी भी हो फ्रेंड्स, आप भी जैसे गैस को बंद करने के बाद थोड़ा भाप निकलने के बाद ही ऐड करें, ताकि किशमिश उसमें एकदम गर्म में अगर आप ऐड करते हैं जो गैस खुले में ही, तो किशमिश एकदम से सिकुड़ जाते हैं और वो खाने में बहुत ड्राई, बहुत ड्राई ड्राई सूखे सूखे से लगते हैं। तो गैस बंद करके ही किशमिश ऐड करें। तो देखिए फ्रेंड्स, खीर बन के मेरी ये तैयार हो चुकी है। आप भी इस रेसिपी को एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, और अपने बच्चों को खिलाएं अपने घर में अपने हाथ से बना के ताज़ा ताज़ा भोजन, ताज़ा ताज़ा पकवान अपने बच्चों को खिलाएं, ताकि बच्चे भी स्वस्थ रहें, खुश रहें। तो देखिए फ्रेंड, कितनी अच्छी खीर बन के मेरी ये तैयार हो चुकी है। ये देखिए, अब मैं ये बड़े तल रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, ये बड़े का मसाला है। तो एक दूसरी बार मैं फिर से ये बड़े तलने के लिए ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से गैस को मीडियम पे रख के ही आराम आराम से इनको ऐड करें इसमें, क्योंकि अगर गैस भी फुल रहेगी तो आप इसमें ऐड करते रहेंगे तो एकदम से बाहर से जल जाते हैं और अंदर से पक नहीं पाते हैं।
कोई भी पकवान हो, कभी भी मीडियम में ही गैस को रख करके ऐड करना चाहिए, क्योंकि नहीं तो पकवान बाहर से एकदम जल जाते हैं। अगर गैस फुल रहती है तो बाहर से जल जाते हैं और अंदर से पकते नहीं हैं। कभी भी मीडियम पर ही रखें तो देखिए कितने अच्छे बड़े बन के मेरे ये तैयार हो चुके हैं फ्रेंड। आप भी अपने घर में एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी ये video कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना फ्रेंड्स। और मेरी video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी दबाएँ। तो देखिए फ्रेंड, बड़े मेरे बन चुके हैं। अब मैं ये पूरी बना रही हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी पूरी फूल करके तैयार हो चुकी है। ये देखिए, अपने घर में बने पकवानों का कुछ आनंद ही अलग होता है फ्रेंड, और फ्रेश फ्रेश और ताज़ा भी खाने को मिलता है बच्चों को, और जिससे बच्चे स्वस्थ रहते हैं। तो देखिए मैं ये पूरी तल रही हूँ फ्रेंड। विजयादशमी पर हम ये सब पकवान बनाते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए आप भी अपने घर में ज़रूर बनाएं। देखिए कितने अच्छे बड़े पूरी बन के मेरे तैयार हो चुके हैं। और ये थाली मैंने तैयार कर ली, जिसमें मैंने देखिए दही और सब्जी, खीर, पूरी बड़े रखे हैं फ्रेंड्स, और दाल चावल भी बनाए हैं। और इस थाली में मैंने अभी ये खीर रखी हुई है, सब्जी, और ये है दही फ्रेंड्स, और ये पूरी और बड़े। देखिए कितनी अच्छी थाली बन करके ये तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फ्रेंड्स हाँ मेरी अगली video में। तब तक आप भी अपने बच्चों के लिए फ्रेश फ्रेश ये खाना बनाएं, और स्वस्थ रहें, खुश रहें, मनाएं दशहरा। मिलते हैं अगली video में। बाय।